मनोज काका, अब आम आदमी को एक एक श्रद्धालु का ध्यान रखा, ठीक है मैंने आपकी बात सुनी, आम आदमी का ख्याल रखा जाएगा, ये भरोसा दिया जा रहा है।
एक एक श्रद्धालु का ध्यान रखा जाएगा। योगी जी की प्रशासन पूर्ण सक्षम है।
खुद मुख्यमंत्री एक्शन में आते दिख रहे हैं।
नहीं, आपने जो तस्वीरें दिखाई और जो वहां से सच की तस्वीरें आई उसको किस तरह से डिनाई किया जा रहा है, उसको सच को देख करके वो जो बात है कि तेरे पैरों के नीचे जमीन नहीं, कमाल है तुम्हें फिर भी यकीन नहीं। इसी उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री जी का जहां आवास है उसके बगल में ही लोग इस तरह के वीडियो और गाने बजा रहे हैं। वो पूरे सोशल मीडिया पर वायरल है कि गो-, आ, उनकी माँ का की गाली दी जा रही है। इस तरह के गाने मुख्यमंत्री के आवास के बगल में है। जिस उत्तर प्रदेश को विगत दो सालों से ज्यादा दिनों से जो पूरे देश का सबसे बड़ा सूबा हो जनसंख्या के हिसाब से, उस उत्तर प्रदेश को एक अस्थायी डीजीपी तक नहीं मिल पा रहा है। जब आ, ये तो खास के ही लोग ही हैं, ये वही लोग जो सरकारी खास लोगों के वंचना में, खास लोगों के समर्पण में देश के सारे संस्थान खास लोगों को बेच सकती है, तो वो सरकार सिर्फ खास लोगों का ही ध्यान ही रख रही है। जब वहां की एलआईयू क्या कर रही थी, आईबी क्या कर रही थी, जब आप जानते हैं कि पूरे देश का जनमानस जब वहां दर्शन हेतु आया है तो मर्यादा पुरुषोत्तम राम का तो जो आचरण था वो बहुत मर्यादित था, समन्वयकारी था। डॉक्टर लोहिया कहते थे कि मर्यादा पुरुषोत्तम राम का आचरण मर्यादित है, कृष्ण उन्मुक्त व्यवहार करते हैं।
आप तो गए नहीं प्राण प्रतिष्ठा में, आप यही नकारात्मक बातें करके अपनी राजनीतिक रोटियां सेक रहे हैं क्या? ये बात लगातार श्रीराज नायर कह रहे हैं।
हम, मैं, हाँ, ये हम नहीं गए प्राण प्रतिष्ठा में, और भारतीय जनता पार्टी जो इतनी बड़ी पार्टी है इसने अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष को भी नहीं भेजा, जय शाह भी नहीं गए। गए तो बहुत सारे लोग नहीं, लेकिन राम के बारे में तो ऐसा है कि हम में तुम में खड़क खम में घट घट व्यापी राम है। हम वो लोग थोड़ा हैं जो ये कहेंगे कि अभी राम आए हैं। राम तो हमारे लिए त्रेता से हैं, मर्यादा पुरुषोत्तम राम अनंत हैं, हर जगह व्यापी हैं। कबीर ने के भी राम हैं, तुलसी के भी राम हैं, और कबीर ने तो राम के बारे में ऐसा कहा कि आ, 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 हम में तुम में खड़क खम में घट घट व्यापी राम है। तो हमारे राम तो सब जगह हैं। कस्तूरी कुंडली बसै मृग ढूंढे बनमाही, ऐसे घट घट राम है दुनिया जाने नहीं। तो हमारे तो राम हर जगह हैं।
पर लोगों में इतना उत्साह था
अब सिर्फ वैभव विलास में ही भारतीय जनता पार्टी राम ढूंढ रही है।
मनोज, इतना अगर लोगों में उत्साह हो, ऐसा हर्षोल्लास हो, तो लोग इतनी तादाद में आ जाएंगे।
अब इसी उत्तर प्रदेश में अभी जौनपुर में पांच लोगों को गोली मारी गई।
प्रशासन की भी एक लिमिट होती है ना, एक सीमा होती है कि कितने लोगों को वो संभाल पाए। और बैरिकेड लगा रखे थे, अब लोगों ने अगर वो तोड़ दिए, सारी जिम्मेदारी क्या प्रशासन की ही हो जाती है? लोग भी अधीर हुए और हम तो लगातार अपील कर रहे हैं, फिर से अपील कर रहा हूं, लोगों से उतावले मत होइए। अब रामलला वहां विराजमान है, सोच समझकर जब आपको लगे ज्यादा भीड़ ना हो तभी जाइए।
नहीं, बिल्कुल लोगों की ज़िम्मेदारी है और लोग लोग कितने आए हैं ये आप संख्या बता रहे हैं और प्रशासन क्या कर रहा था? लोगों ने कोई वहाँ किसी तरह का उपद्रव तो किया नहीं, लोग तो सिर्फ़ दर्शन ही करना चाह रहे थे, उनको सुलभता से सुचारू रूप से दर्शन कराने की ज़िम्मेदारी किसकी थी? जो शासन ये कह रहा है कि कई हज़ार करोड़ खर्च कर दिए तो बैरिकेड बनाया होता, लोग अलग अलग जगह पे रोके गए होते, उनकी सुचारू रूप से व्यवस्था की गई। हमारी तो सरकार में कुंभ का मेला हुआ था, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने लिखा कि दुनिया का अब तक मनुष्यों का इतना बड़ा समागम कभी नहीं हुआ और सबसे ज़्यादा सुचारू रूप से हुआ। तो आप उसका प्रबंधन, लेकिन प्रबंधन करने वाले अफसर उत्तर प्रदेश के जानते हैं कि सिर्फ़ वैभव विलास के प्रदर्शन की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी है। आम आदमी के सुरक्षा की ज़िम्मेदारी कहाँ है? जिसमें आम आदमी को गोली मारी जा रही हो, मुख्यमंत्री के घर के बगल में जब इस तरह के लोगों को गाली देते हुए डीजे बजाने की पूरी पूरी अनुमति हो, तो जो सरकार में जो अधिकारी हैं वो जान रहे हैं कि सिर्फ़ सरकार के लोगों की चारण चंपना करो और अपने कहीं क्रेडिट के बल पे कोई अधिकारी यहाँ नियुक्त थोड़ी होता है। यहाँ तो जाति और भारतीय जनता पार्टी की कौन कितने ज़्यादा से दासगिरी कर देगा, वंचना कर देगा, उस अधिकारी की नियुक्ति होती है।
ठीक है, विभूति नारायण राय, एक मिनट मनोज, ठीक है, विभूति नारायण राय, आप आप डीजीपी रहे हैं। देखिए, ये तो कोई रॉकेट साइंस थी नहीं, ये तो सारी दुनिया जानती थी और प्रशासन भी जानता होगा कि भाई लाखों की भीड़ आएगी। तो ऐसे में, क्योंकि आप डीजीपी रहे हैं, मैं आपसे जानना चाहूँगा एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर क्या होता है भीड़ को नियंत्रित करने के लिए, श्रद्धालुओं को संयम में उनका धैर्य बनाए रखने के लिए कोई एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर तो होता होगा ना, और क्या वो फॉलो होता दिखा आपको?
देखिए, दिक्कत ये है कि आप भी प्रशासन को दोषी ठहरा रहे हैं और आमतौर से ठहराया जाएगा, लेकिन कोई इस पे ध्यान नहीं दे रहा कि पूरे देश में एक हिस्टीरिया पैदा किया गया था, जिस तरह से सारा मीडिया, सारा प्रशासन हेलीकॉप्टरों से पुष्प वर्षा हो रही है, एक पूरा एक खास तरह का हिस्टीरिया था जिससे लोग पागल होकर पहुँचे। इसे कोई प्रशासन नहीं संभाल सकता। मैं तो एसएसपी कुंभ मेला रहा हूँ इलाहाबाद में, मुझे पता है कि एक निश्चित अवसर के बाद सब लोग एक तरह से हताश और जिसे आप कहते हैं हेल्पलेस होकर के देखते हैं। तो ये तो फिर राजनीतिक नेतृत्व को इसको देखना पड़ेगा ना। उन्होंने पूरे देश में पूरा हिस्टीरिया पैदा किया है, सारा मीडिया उसी में लगा हुआ है। इसके पहले मैं अयोध्या में एक आईजी के तौर पर भी मैंने ड्यूटी दी है। मैंने देखा कि सिवाय रामनवमी को छोड़ करके कभी इतनी भीड़ नहीं आती थी। रामनवमी में भी ये भीड़ नहीं आती थी, बल्कि विश्व हिंदू परिषद के लिए सबसे बड़ी समस्या ये थी कि अपने सारे कार्यक्रम वो रामनवमी वाले दिनों में करते थे, क्योंकि वो मोबिलाइज नहीं कर पाते थे क्राउड को। इस बार आपने पूरे देश भर में एक तरह से मोबिलाइजेशन किया है, लाखों लोग आ गए हैं और ज़ाहिर है कि कोई दुनिया की कोई पुलिस इसका इसका प्रबंधन नहीं कर सकती।
नहीं, ये आपका आपका फेयर पॉइंट है विभूति नारायण राय, पर इसमें मैं एक और सवाल जोड़ना चाहूँगा। अब अयोध्या की सीमाएँ तो सील थी, कल रात तक। तो सारी सीमाओं पर से सील हटाने की जरूरत क्या थी? ये तो लोकल इंटेलिजेंस यूनिट या पुलिस के पास जानकारी होगी कि भाई इतनी भीड़ आ गई तो एक तरफ से ही दरवाजा खोलो, एक तरफ की ही सील हटाओ, ये तो किया जा सकता था ना। पूरा हटा दिया जी, हो गया, 22 जनवरी हो गई, प्राण प्रतिष्ठा हो गई, अब खोल दो। सब खोलोगे तो ये तो होगा, भीड़ का रेला आएगा, वो बात आपकी ठीक है, पर उसको भी संभाला जा सकता था क्या? उसको भी सिस्टमाइज, संयमित किया जा सकता था क्या?
देखिए, बिल्कुल संभाला जा सकता था, लेकिन हमारी राजनीति कि ज्यादा से ज्यादा लोग दिखाए जाए वहां, ज्यादा से ज्यादा एक उल्लास के बार इस तरह का अनुभव हो रहा है, तो ये तो राजनीतिक नेतृत्व भी चाहता था और इसीलिए ये भीड़ आई है। और क्यों नहीं रोक सकते थे? आपने सही कहा, कल आठ हजार लोग आए थे, आज भी धीरे धीरे रेगुलेट कर सकते थे, लेकिन वो रेगुलेशन से कोई राजनीतिक फायदा नहीं है।
हम्म।
इस पूरे आयोजन का तो एक राजनीतिक निहितार्थ है ना, उसका फायदा उठाया जा रहा है और वो फायदा इसी तरह होगा जब खूब भीड़ दिखाई जाएगी।
नहीं,
ये तो गनीमत है कि किसी की जान का नुकसान नहीं,
विभूति जी, मुख्यमंत्री हेलीकॉप्टर लेके अयोध्या पहुंच जाते हैं, अव्यवस्था से नाराज होकर, तो यहाँ की भाई राजनीतिक संदेश ही राजनीतिक संदेश नहीं, वो तो मुख्यमंत्री लखनऊ छोड़ के भागे अयोध्या, उसी के बाद हड़कंप मचा, नौकरशाहों में भी अफसरशाही में भी, तब हालात काबू आते दिखे।
किसी का जान का किसी की जान का नुकसान नहीं हुआ। देखिए, मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री जी को नहीं आना चाहिए। मैं मैं आपको कुंभ का अपना अनुभव बता सकता हूँ। कुंभ में जो मुख्य स्नान के दिन है उसमें सबको रोक दिया जाता था, ना कोई मुख्यमंत्री आता था ना प्रधानमंत्री आता था।
नहीं, वो दर्शन करने थोड़ा आए, वो तो इंतजामों की समीक्षा करने के लिए।
मुख्यमंत्री जी सारा पॉलिटिकल कर रहे हैं, इसका उनको
अभी वो बैठक खत्म हुई है, मंदिर के अंदर ही बैठक ली उन्होंने नृपेंद्र मिश्रा और एडीजी सिक्योरिटी के साथ।
तो।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।